स्पोर्ट्स तक को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आप हमें फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। और हाँ, HOWZAT app को भी डाउनलोड करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि वहाँ लेजेंड्स को हराकर आप जीत सकते हैं दो गुना कैश।
दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका MORNING UPDATE में। मैं शाजिया अब्बास आपके सामने हाजिर हूँ सारी खबरें लेकर। और सबसे पहले स्टार्ट कर लेते हैं कल हुए मुकाबले के को लेकर इंडिया और नमीबिया। नमीबिया ने पहले बल्लेबाजी करते हुए 132 रन स्कोर बोर्ड पर रखे, जिसका जवाब में इंडिया ने आसानी से 15.2 ओवर्स में ये टारगेट अचीव किया। मैन ऑफ द मैच रहे रविंद्र जडेजा। इसके बाद बात कर लेते हैं Virat Kohli ने क्या-क्या कहा मैच के बाद। जब सबसे पहले टॉस के वक्त Virat Kohli ने RohitSharma का नाम लेते हुए हिंट कर दिया है कि T20 के अगले कप्तान RohitSharma होंगे और कहा कि एक इंडियन क्रिकेट जो है सेफ हैंड्स पर है। वहीं बात कर लेते हैं मैच के बाद क्या कहा, जब उनसे पूछा गया T20 कैप्टनसी छोड़ने पर, उन्होंने कहा है कि बहुत बड़ा रिलीफ है मेरे लिए और एक टीम इंडिया को लीड करना एक बहुत ऑनर की बात है। और उन्होंने कहा है कि राइट टाइम है उनको एक अपना वर्कलोड मैनेजमेंट मैनेज करने के लिए। और ये भी कहा कि 5-6 साल से काफ़ी ज़्यादा वर्कलोड था और एक प्रेशर था उनके ऊपर। उसके बाद उन्होंने ये भी कहा कि जिस तरह से पहले दो गेम्स में टीम इंडिया ने खेली, अगर दो ओवर्स अटैकिंग खेलते तो शायद वो चीज़ें नहीं थी उस दो मैचेस में, वो मिसिंग थी। उनसे पूछा गया अग्रेशन को लेकर, उन्होंने कहा कि जी अग्रेशन वो कभी नहीं बदलेगा, जिस दिन वो चेंज होता है तो शायद मैं अपना क्रिकेट खेलना बंद कर दूंगा। RaviShastri और सपोर्ट स्टाफ की भी तारीफ कर दी है Virat Kohli ने। RaviShastri भी उनका भी एज HeadCoach ये लास्ट टूर्नामेंट था। उनसे जब पूछा गया कि सूर्य कुमार यादव को तीसरे नंबर पे भेजने का फैसला जब उन्होंने किया, उन्होंने किया कि सूर्य कुमार यादव ने ज़्यादा कुछ मैचेस नहीं खेले थे WorldCup में और इस मुझे लगा कि ये एक अच्छी मेमोरी रहेगी उनके लिए। उसके बाद बता देते हैं जडेजा जो मैन ऑफ द मैच थे, उन्होंने क्या कहा। उन्होंने Kohli की तारीफ कर दी है, कहा एक बहुत ही फंटास्टिक, बहुत ही अमेजिंग कप्तान थे, एक पॉजिटिव और अग्रेसिव कप्तान थे जो कि एक प्लेयर चाहता है ऐसा कप्तान। RaviShastri और सपोर्ट स्टाफ की भी तारीफ कही है और कहा है कि यही मोमेंटम आगे भी नए सपोर्ट स्टाफ के साथ टीम कैरी करेगी आगे। वहीं इस मैच में RohitSharma के बल्ले से 50 रन आए और बहुत सारे रिकॉर्ड्स भी बनाए RohitSharma ने। मैं बता देती हूँ जल्दी से आपको क्या-क्या रिकॉर्ड्स रोहित के बल्ले से कल निकले। सबसे पहले तो वो फिफ्थ पचास ओपनर बनाने वाले बन गए हैं T20WorldCup में। पांचवी दफ़ा ऐसा हुआ है कि उन्होंने 50 रन बनाए हैं एज एन ओपनर और गंभीर को उन्होंने छोड़ दिया है पीछे। इसी के साथ साथ उन्होंने Kohli को भी इस एक रिकॉर्ड में पीछे कर दिया है। अब वो बन गए हैं इंडिया के highest run getter T20WorldCup में। और तो जहां Kohli के 845 रन थे, वहीं रोहित के नाम 847 रन हो चुके हैं। और भी रिकॉर्ड्स कल रोहित के बल्ले से निकल तीन हज़ार के क्लब को भी उन्होंने ज्वाइन कर लिया है और Virat Kohli और मार्टिन गप्टिल को इस क्लब में ज्वाइन किया है, जहाँ Virat Kohli के तीन हज़ार दो सौ सत्ताईस रन है, वहीं मार्टिन गप्टिल के तीन हज़ार एक सौ पंद्रह है और RohitSharma के तीन हज़ार थर्टी एट रन हैं। वहीं एक एक और रिकॉर्ड RohitSharma ने बनाया है, लेकिन ये बल्लेबाजी से नहीं, उनके फील्डिंग से बनाया है। सबसे ज़्यादा सक्सेसफुल इंडियन फील्डर बन चुके हैं सबसे ज़्यादा कैचेस ले चुके हैं वो T20 क्रिकेट में जिसमें उनका 44 कैचेस है। कल तीन कैचेस लेते हुए ये उन्होंने ये कारनामा किया और Kohli और रैना को पीछे छोड़ दिया, जिनके नाम 42 कैचेस हैं। अब बात कर लेते हैं आर अश्विन की। जी हाँ आर अश्विन ने जहाँ कल बेहतरीन गेंदबाजी की और विकेटें ली, वहीं उनके नाम एक और रिकॉर्ड बन चुका है। वो सबसे ज़्यादा सक्सेसफुल इंडियन स्पिनर बन चुके हैं आईसीसी वाइट बॉल इवेंट्स में और उन्होंने पछाड़ दिया है हरभजन सिंह को, जिनके नाम 50 विकेट थी। अब इस मामले में अश्विन के 52 विकेट्स हैं और जहाँ हरभजन के 50 विकेट्स थे। इसके अलावा और भी रिकॉर्ड्स बने हैं। मैं रिकॉर्ड्स की लड़ियाँ लगाती रहूँगी, आप सुनते रहेंगे। और एक रिकॉर्ड Kohli ने भी बना दिया है। जी हाँ, Kohli ने धोनी की बराबरी कर दी है कप्तानी को लेकर। वो एक ऐसे खिलाड़ी बन चुके हैं जिन्होंने 50 टेस्ट मैच बतौर कप्तान खेला है, 50 ओडीआई और 50 T20 बतौर कप्तान खेला है और धोनी की कर दी है बराबरी। अब आगे जाते जाते मैं आपको बता देती हूँ, कल मैच के बाद RaviShastri जब प्रेस कॉन्फ्रेंस में आए, उन्होंने क्या-क्या मुद्दों पे बात की। सबसे पहले तो उन्होंने RohitSharma को एक केपेबल लीडर के तौर पर बताया और कहा कि रोहित इस रोल के लिए अब तैयार है। इसके बाद उन्होंने टीम इंडिया की बात की, कहा कि मुझे अभी भी लगता है ये टीम बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है और RahulDravid के HeadCoach बनने पर उन्होंने उनको बैक किया और कहा कि जिस तरह के स्टेचर और एक्सपीरियंस के साथ आते हैं वो ये जो HeadCoach का बार है वो हमेशा ऊपर ही लेके जाएंगे। वहीं भरत अरुण और आर श्रीधर की भी तारीफ कर दी है RaviShastri ने और आर श्रीधर को बेस्ट फील्डिंग कोच इस वर्ल्ड का बताया। और उसके बाद Bio-Bubblefatigue को लेकर भी काफ़ी विस्तार से RaviShastri ने बात की, कहा कि अगर आप, आपका नाम ब्रैडमैन भी है लेकिन अगर आप Bio-Bubble में रह रहे हैं तो आपका एवरेज नीचे ही जाएगा, क्योंकि आप एक ह्यूमन बीइंग हैं, आप एक कोई मशीन नहीं है कि आपने पेट्रोल डाला और आप चलने लगेंगे। वहीं इन्होंने कहा कि जो प्लेयर्स है वो फिजिकली और मेंटली काफ़ी ड्रेन हो चुके हैं इस Bio-Bubble में रहकर, और ये भी कहा कि अगर टीम को आईपीएल और WorldCup के बीच में से ब्रेक मिलता तो वो बेहतर होता। आगे जाते-जाते RaviShastri ने ये भी कहा है कि अगर ये Bio-Bubblefatigue इशू राइट वे से डील नहीं होता है तो ये प्लेयर्स को अफेक्ट करेगा और इसका भरपाई नुकसान जो है प्लेयर्स को होगा। वहीं Kohli की भी काफ़ी ज़्यादा तारीफ की है, कहा है कि बहुत ही सुलझे हुए फंटास्टिक कप्तान रह चुके हैं और इंडियन टीम के लिए और वर्ल्ड क्रिकेट के लिए एक एम्बेसडर रहे हैं टेस्ट क्रिकेट में इन पाँच सालों में। अब आगे जाते जाते T20WorldCup पे वापस आते हैं, जहां कल न्यूजीलैंड और इंग्लैंड का पहला सेमीफाइनल खेला जाएगा। उससे पहले इंग्लैंड टीम को एक धक्का मिला है और JasonRoy जिन्होंने जिन्हें काफ टीयर इंजरी हुई थी शारजाह में साउथ अफ्रीका के खिलाफ खेलते खेलते, वो T20WorldCup से हो चुके हैं बाहर अपनी इंजरी के कारण और उनके रिप्लेसमेंट के तौर पर जेम्स विंस टीम का हिस्सा होंगे, जो कि एक रिजर्व के तौर पर टीम के साथ ट्रैवल कर रहे थे। इसके बाद मैं आपको बता देती हूँ, पाकिस्तानी खेमे से एक खबर आ रही है। पाकिस्तान की टीम जो कि बांग्लादेश का दौरा T20 सीरीज़ और टेस्ट सीरीज़ के लिए करने वाली है, उस सीरीज़ के लिए मोहम्मद हफीज़ ने अपना नाम वापस ले लिया है और कहा है कि वो चाहते हैं कि नए खिलाड़ियों को मौका मिले। ये सीरीज़ दिसंबर उन्नीस सौ उन्नीस से ढाका में खेली जाएगी और हफीज़ ने अपना नाम वापस ले लिया है। उनके रिप्लेसमेंट के तौर पर इफ्तिखार अहमद का नाम आया है। वहीं बात कर लेते हैं वीवीएस लक्ष्मण की। वीवीएस लक्ष्मण का नाम एनसीए डायरेक्टर के तौर पर सबसे आगे बढ़कर आ रहा है। RahulDravid जो कि पहले एनसीए के डायरेक्टर थे, अब इंडियन टीम के HeadCoach बन चुके हैं और ये पद खाली हो चुका है और वीवीएस लक्ष्मण का नाम अब उभर के आ रहा है। अब बात कर लेते हैं सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी की। दोस्तों, एक वर्ल्ड रिकॉर्ड बना दिया है विदर्भा के गेंदबाज अक्षय कर्नेवाल ने। वो पहले क्रिकेटर बन चुके हैं, पहले गेंदबाज बन चुके हैं जिन्होंने अपने फुल कोटा ओवर्स करने के बाद चार मेडन देकर दो विकेट लिए हैं। ये कारनामा उन्होंने मणिपुर के खिलाफ खेलते हुए किया। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कल होने वाले मुकाबले की। बहुत ही अमेजिंग मुकाबला होने वाला है न्यूजीलैंड और इंग्लैंड। ये 2019 के 2019 50 ओवर्स WorldCup की याद दिलाएगा और एक मौका मिलेगा न्यूजीलैंड को रिवेंज लेने का। तो कल दोस्तों है पहला सेमीफाइनल और ये अबू धाबी में खेला जाएगा। तो आपके पास मौका है दोस्तों अपनी टीम बनाने का HOWZAT पे और लेजेंड्स को हराने का और ढेर सारे प्राइजेस जीतने का। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए और नोटिफिकेशन की घंटी बजाना मत भूलिए।
स्पोर्ट्स तक को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आप हमें फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। और हाँ, HOWZAT app को भी डाउनलोड करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि वहां लेजेंड्स को हराकर आप जीत सकते हैं दो गुना कैश।